VK MISHRA PRESENT। हमारे चैनल पर बने रहने के लिए हमारे चैनल को लाल बटन दबा करके सब्सक्राइब करें और साथ में बेल आइकन घंटी दबाएं।
जय श्री राधे कृष्ण। आप सभी का हमारे YouTube channel पे बहुत बहुत स्वागत है। आइए जानते हैं आज के Dainik panchang के बारे में। आज दिनांक 22 अक्टूबर 2021 दिन शुक्रवार। शुक्रवार माता संतोषी और माता लक्ष्मी का दिन माना गया है। आज जिनका भी जन्मदिन है उनको उनके जन्मदिन की ढेर सारी शुभकामनाएं। जिनका भी विवाह का सालगिरह है उनको भी ढेर सारी शुभकामनाएं। हमारे YouTube channel पे आप जितने भी व्रत और कथा को सुनने वाले हैं तथा पंचांग को सुनने वाले हैं, आप सभी भक्तों के ऊपर माता संतोषी और माता लक्ष्मी का कृपा सदैव बना रहे। आज कार्तिक माह कृष्ण पक्ष की द्वितीया तिथि होगी रात्रि बारह बजकर इकतीस मिनट तक। अभी कार्तिक माह का समय चल रहा है। कार्तिक मास में गंगा स्नान और दान का बड़ा ही विशेष महत्व माना गया है। इन दिनों कार्तिक माह में गंगा में स्नान करना चाहिए, दान पुण्यों का कार्य करना चाहिए, मंदिरों में दीपक दान करनी चाहिए, दीप जलानी चाहिए और तुलसी माता का पूजन करना चाहिए, तो यह बहुत ही लाभकारी होता है। कार्तिक माह का कथा श्रवण करे तो लाभकारी होगा। सूर्योदय सुबह पाँच बजकर इक्यावन मिनट, सूर्यास्त शाम पाँच बजकर सोलह मिनट। चंद्रोदय यानी कि चंद्रमा उदित होंगे शाम छह बजकर पच्चीस मिनट पे और चंद्रास्त यानी कि चंद्रमा अस्त होंगे सुबह सात बजकर सात मिनट पे। सूर्य तुला राशि में रहेंगे, चंद्रमा मेष राशि में। यह शरद ऋतु है, अयन दक्षिणायन रहेगा। योग सिद्धि योग रात्रि नौ बजकर अड़तीस मिनट तक। करण तैतिल करण सुबह ग्यारह बजकर बाईस मिनट तक, उसके बाद वणिज करण। नक्षत्र की बात करें तो भरणी नक्षत्र शाम छह बजकर संतावन मिनट तक। दिशाशूल की बात करें तो आज शुक्रवार दिन होने के कारण आज के दिन दक्षिण, पश्चिम और नैऋत्य दिशा की यात्रा ना करे, यह लाभकारी नहीं होगा। अगर ज्यादा जरूरी हो घर से बाहर निकलना तो आज के दिन घर से जौ खाकर बाहर निकले। इससे पहले पांच कदम पीछे चले, फिर अपने गंतव्य की ओर आगे बढ़े। आज शुक्रवार का दिन माता संतोषी माता लक्ष्मी का दिन माना गया है। शुक्रवार के दिन जो भी भक्त माता संतोषी का पूजन करते हैं उन्हें इस दिन खटाई का प्रयोग बिल्कुल भी नहीं करना चाहिए। माता संतोषी को गुड़ और चने का भोग लगाना चाहिए और संतोषी माता व्रत का कथा श्रवण करना चाहिए, तो यह बहुत ही लाभकारी होता है। माता लक्ष्मी को प्रसन्न करने के लिए माता वैभव लक्ष्मी का पूजन करे, वैभव लक्ष्मी व्रत का कथा श्रवण करे तो लाभकारी होगा। आज शुक्रवार के दिन पीपल पेड़ के नीचे एक दीपक जलाए शाम के समय में और वहां से चले आए। ध्यान रखें, पीपल वृक्ष को स्पर्श ना करे। पीपल वृक्ष को केवल शनिवार के दिन ही स्पर्श किया जाता है, तो इस बात का ध्यान रखें। इससे माता लक्ष्मी प्रसन्न होती है और माता लक्ष्मी का आगमन का रास्ता जल्द ही खुलने लगता है। तो आइए जानते हैं आज के शुभ मुहूर्त अभिजीत मुहूर्त के बारे में। अभिजीत मुहूर्त सुबह ग्यारह बजकर ग्यारह मिनट से सुबह ग्यारह बजकर पचपन मिनट तक। गुली कालम समय होगा सुबह सात बजकर सत्रह मिनट से सुबह आठ बजकर बयालीस मिनट तक। अब आइए जानते हैं आज के राहु काल समय के बारे में। राहु काल समय की बात करें तो राहु काल समय के दौरान कोई भी शुभ कार्य या नया कार्य नहीं करना चाहिए, यह लाभकारी नहीं होता है। तो राहु काल का समय होगा सुबह दस बजकर आठ मिनट से सुबह ग्यारह बजकर तैतीस मिनट तक। यह विक्रम संवत दो हजार अठहत्तर आनंद है और शक संवत उन्नीस सौ तैतालीस प्लव। तो आशा करता हूँ कि यह जानकारी आपको अच्छा लगा हो। ऐसे ही ज्ञानवर्धक जानकारियाँ प्राप्त करने के लिए हमारे इस चैनल को लाल बटन दबा करके सब्सक्राइब करें, साथ में बेल आइकन घंटी दबाएं ताकि मेरे वीडियो का नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले पहुंचे। वीडियो को लाइक और अपने मित्रों तथा दोस्तों के साथ शेयर करें। सुखी रहे और स्वस्थ रहे। जय श्री राधे कृष्ण। धन्यवाद।